कुछ खास सितारों के कारण हमारी फिल्मी दुनिया का आसमान हमेशा से झिलमिलाता रहता है, पर उनकी रोशनाई के सामने उन छोटे-छोटे सितारों की उपस्थिति को मौखिक रूप से शायद ही तारीफ करने योग्य माना गया। ये बात भी उतनी ही सच है कि किसी के होने या ना होने से फिल्म जगत को कुछ खास फर्क पड़ता नहीं, और जब बात छोटे-छोटे कलाकारों के योगदान की करे तो उन्हें कीड़े मकोड़े समझकर पांव के तले कुचल दिया जाता है। आज हम ऐसी अदाकारा को लेकर आए हैं जिनके नाम सबसे अधिक समय तक जिंदा रहने का अद्भुत रिकॉर्ड दर्ज है। जी हाँ, 80, 90 या 100 नहीं, उस कलाकार ने 106 साल इस दुनिया में गुजारे। परंतु दुर्भाग्य ये था कि उनकी मौजूदगी से किसी को कुछ फर्क पड़ा नहीं। ये बात जानकर आप भी सोच में पड़ जाओगे कि उन्होंने लगभग 100 फिल्मों में छोटे-छोटे परंतु ज़रूरी किरदार निभाए थे। सबसे पहले धन्यवाद करना चाहेंगे हमारे दर्शक श्री राहुल कुमार जी का, जिन्होंने अभिनेत्री raj mata जी की जानकारी हमें मुहैया करवाई है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके ऋषिता, Hindi Radio पर आपका स्वागत करती हूं।
अब देख लो बहू को, कैसी रहेगी फ्रांसिस के लिए?
अच्छी रहेगी, बहुत अच्छी रहेगी।
अच्छी रहेगी।
काम कोई मुश्किल ही नहीं, इंसान में अगर हिम्मत हो।
शादमानी हो शादमानी है मुबारक आज का दिन।
पहले पहल जब उसे मैंने देखा।
इस गाने और मूवी सीन में आपने जिस बूढ़ी महिला को देखा, उनका ही नाम raj mata है। बेशक उनकी गिनती junior artist कलाकारों में होती हो, पर हमारे चैनल ने उन सभी छोटे बड़े कलाकारों को प्लेटफॉर्म दिया है जिनके कारण हमारी फिल्मी दुनिया रोशन हुई। कुछ महीने पहले हमने मूलचंद जी की कहानी भी बताई थी, जो अमिताभ बच्चन की फिल्म डॉन के इस गाने में दिख रहे हैं।
दुहाई कैसे चक्कर में पड़ गया, हाय हाय हाय।
इसके अलावा दर्शन, केदारनाथ सैगल जैसे बाकी junior artist की जानकारी देने वाला पहला चैनल भी हमारा है। इस सिलसिले को जारी रखते हुए हम आज raj mata की कहानी सुना रहे हैं। raj mata का असली नाम था Maniben Shah. उनका जन्म 1890 को इंदौर में हुआ था। 1902 में छोटी उम्र में ही उनकी शादी हुई। इंदौर में उनके पति एक मिठाई की दुकान चलाते थे। मणिबेन के 3 बेटे के अलावा एक बेटी भी थी जो शादी करके मुंबई बस चुकी थी। जब 1939 में मणिबेन विधवा हो गई तो वो बेटी के साथ मुंबई में ही रहने लगी। बेटी को आर्थिक मदद करने के लिए उन्होंने Versova में puri bhaji का ठेला भी लगाया, पर इस काम से उन्हें इतनी कमाई हुई नहीं। बाद के दिनों में मणिबेन अपनी बेटी के साथ Andheri ईस्ट के एक chawl में बस गई।
आपको बता दूं कि उनके chawl के ठीक बगल में मोहन स्टूडियो था, जहां क्लासिकल एरा की फिल्मों का निर्माण होता था। शूटिंग देखने के बहाने मणिबेन अक्सर स्टूडियो के इर्द गिर्द चक्कर लगाती थी। करीब करीब 5 साल यूं ही गुजर जाने के बाद वो मौका आ ही गया जब मणिबेन को कैमरा के सामने आने का मौका मिल गया। उस वक्त यानी 1946 में वहां Chamakti Bijli नामक फिल्म की शूटिंग हो रही थी। डायरेक्टर होमी मास्टर को ढेर सारे junior artist की ज़रूरत थी। ऐसे में मोहन स्टूडियो में मौजूद मणिबेन को भी भीड़ वाले चित्रीकरण के एक सीन में खड़ा होने का मौका मिला। इस छोटे से काम के लिए उन्हें 5 रुपए मिले, जो puri bhaji के ठेले से होने वाली कमाई से काफ़ी ज़्यादा था। ये बात उनकी बेटी Savita और उसके पति Jamnadas को पता चली तो उन्होंने भी मोहन स्टूडियो में जाने का निर्णय लिया। इस तरीके से माँ, बेटी और दामाद फिल्म जगत में छोटे काम के लिए ही सही योगदान देने लगे। आपको ये भी बता दूं कि शायद ही किसी फिल्म में उनका नाम क्रेडिट में आया था। ये तो बस एक सिलसिला चल गया जो किसी फिल्मकार को बूढ़ी महिला की जरूरत पड़ने पर Maniben Shah का चयन होने लगा। बाकी ये बात भी सच है कि मणिबेन और उनकी बेटी Savita उन लाखों junior artist में से एक साधारण कलाकार थे। साथ ही आपको ये भी पता होना चाहिए कि मणिबेन को raj mata ये नया नाम 24 साल बाद मिला था। मतलब 1946 में उन्होंने काम करना शुरू किया और 1970 में उन्हें raj mata नाम मिला। वो किस्सा था 1970 के ज़माने का, जब फिल्मकार शांति सागर दरार फिल्म बना रहे थे। जब फिल्मकार शांति सागर दरार फिल्म बना रहे थे और मणिबेन भी उनकी टीम के साथ कश्मीर गए हुए थे। बॉम्बे ब्लास्ट का सीन फिल्माते वक्त शांति सागर ने मणिबेन को बोल दिया था कि उन्हें ब्लास्ट में होने वाले जगह से दौड़ कर आना है। पहले ही टेक में मणिबेन ने शॉट दे दिया। ये देखकर डायरेक्टर ने उनसे पूछा कि क्या उन्हें बॉम्ब फटने की आवाज़ से डर नहीं लगा। इस किस्से के बाद शांति सागर ने उन्हें raj mata इस नाम से संबोधित किया और आने वाले दशकों साल तक Maniben Shah raj mata इस नाम से पहचानी गई। साथ ही अभिनेत्री Dimple Kapadia ने उन्हें अपना आइडेंटिटी कार्ड बनाने को कहा। आपको बता दूं कि raj mata एक आंख से अंधी थी। जीवन के आखिरी पड़ाव पर एक्टिंग के अलावा वो कुछ और कर भी नहीं सकती थी। साथ ही उस जमाने में उनकी बेटी Savita भी फिल्म जगत में सक्रिय थी। फिल्म काला बाजार में Savita ने अभिनेता शशि किरण की मां का किरदार निभाया था।
नज़र के सामने, प्यार का सपना, अभिमान, हम हैं कमाल के जैसे कुल मिलाकर 170 फिल्मों में Savita काम कर चुकी हैं। 90 का दशक खत्म होते होते नए ज़माने की नई फिल्में बनने लगी और हज़ारों junior artist बेरोजगार हो गए। परंतु इस संकट से raj mata को रूबरू होने का मौका मिला ही नहीं, क्योंकि तब तक raj mata 106 साल की उम्र में अपने जीवन की आखिरी सांसें एक आश्रम में ले रही थी और वहीं 1996 में उनका निधन हो गया। दुर्भाग्य ये भी था कि उनकी मौत से पहले ही सारे बेटे भी गुजर गए थे।